bindaasmarketofstock में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीएसई की। सब लोग जानते हैं एनएसई और बीएसई, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हमारे देश में जो ये दो बड़े स्टॉक एक्सचेंज हैं जिन पर हमारे शेयर, शेयर मार्केट के ट्रेड करते हैं, ठीक है। तो आप कोई भी शेयर खरीदते हो तो या तो वो एनएसई में जा, जाता है या फिर बीएसई में, इन्हीं दो मार्केट में ट्रेड करते हैं, ठीक है। तो बीएसई जो कंपनी है अपने आप में एक मोनोपोली बिजनेस रखती है, क्योंकि जैसे कि आपको पता है पूरी शेयर मार्केट में आपने कोई भी शेयर खरीद रखा है, आप जाके देखना या तो वो एनएसई में ट्रेड कर रहा होगा या बीएसई में या फिर दोनों में ट्रेड कर रहा होगा, ठीक है। तो इसके हिसाब से ये एक मोनोपोली बिजनेस हो जाता है। तो इस कंपनी ने अभी बोनस देने का, इसलिए इस कंपनी का एक्स डेट है कल बोनस का, ठीक है, कल इसका एक्स डेट है बोनस का टू इज टू वन के रेशियो में। तो इस वीडियो में हम लास्ट में बहुत ही इंपॉर्टेंट बात करेंगे बोनस को लेकर के, ठीक है। सो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा और जो लोग मेरे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं कर रखे अभी तक, प्लीज़ उसको अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। जो लोग नए हैं वो भी, और जिन्होंने अभी तक नहीं किया है लेकिन कंटिन्यू मेरे वीडियो को देखते हैं उनको दिल से धन्यवाद, लेकिन उसके साथ साथ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much. और, और अभी स्टार्ट करते हैं आगे। बीएसई आपको पता ही है क्या करती है। BSE is one of India's leading exchange group, ठीक है। तो आपको पता ही चल गया होगा क्या करती है, वो तो सबको पता है। मार्केट कैप की बात करते हैं, 12,745 करोड़ का मार्केट कैप है। स्टॉक पी ए साठ का, आर ओ सी और आर ओ ई है अभी एवरेज है, कम नहीं है ज़्यादा भी नहीं है, लेकिन एवरेज के तौर पर सही है, ठीक है। क्योंकि कंपनी मार्केट में अभी आई थी, इसकी हमें ज़्यादा डिटेल्स नहीं मिल पाएगी, जितनी है हम उसकी बात कर लेते हैं। कंपनी के पास डेट तो है नहीं और हेल्दी डिविडेंड भी देती है, अड़सठ उनहत्तर परसेंट का डिविडेंड देखी जो कि काफ़ी अच्छा होना होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सेल्स की। एवरी क्वार्टरली बात कर रहे हैं हम, तो क्वार्टर वाइज इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी है, 168 करोड़ से 213 करोड़ पर पहुंच गया है। और उसके बाद नेट प्रॉफिट में भी इसमें ग्रोथ है, बावन करोड़ से इकसठ करोड़ पहुंच गया है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। अर्निंग पर शेयर, कंपनी एक शेयर पर कमाई कितनी करके दे रही है, दस रुपये से इसका चौदह रुपये साढ़े तेरह रुपये का पहुँच गया, काफ़ी अच्छी चीज़ है, होनी भी चाहिए। ईयरली ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी हो रही है, चार सौ अट्ठानवे करोड़ से कहाँ पहुँचा, सात सौ सतहत्तर करोड़। नेट प्रॉफिट में भी ग्रोथ है ईयरली एक सौ अठहत्तर करोड़ से, सॉरी दो सौ बत्तीस करोड़ से दो सौ बारह करोड़, काफ़ी अच्छी चीज़ है। सॉरी थोड़ी सी कम हो गई है, कभी ज़्यादा कभी कम, लेकिन ग्रोथ ज़रूरी है, ठीक है, हो रही है। सी और रिटर्न ऑन इक्विटी आप देख रहे हो नौ दस परसेंट छः परसेंट, अच्छा है, ठीक है। स्टॉक का सी ए जी आर भी लास्ट ईयर चार सौ परसेंट का सी ए जी आर, मतलब गजब ही हो गया। नेक्स्ट हम बात करते हैं रिजर्व की, तो कंपनी के पास रिजर्व एवरी ईयर बढ़ते जा रहे हैं। उन्नीस सौ इकतालीस करोड़ रुपए से लेकर के पच्चीस सौ छः करोड़ का रिजर्व पहुंच गया कंपनी के पास। बोरिंग की बात करते हैं, पहले बोरिंग हुआ करती थी दो सौ उन्यासी करोड़, लेकिन कंपनी ने जीरो नील कर दी बिल्कुल, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि कंपनी के पास एक रुपए का डेट नहीं है। और हम बात करते हैं प्रमोटर्स की, तो प्रमोटर्स की अभी इसमें हिस्सेदारी होगी, लेकिन इसमें दिखा नहीं रहा है क्योंकि कंपनी अभी आई थी। अभी हम चलते हैं ना इसके चार्ट के ऊपर।
इसकी चार्ट को देखते हैं, चार्ट क्या बोल रहा है, ठीक है। देखो फ्राइडे वाले दिन इसमें पाँच परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखी गई थी, जो कि फ्राइडे वाले दिन की मार्केट की गिरावट है ये। और नेक्स्ट हम बात करते हैं, देखो कंपनी जब आई थी उसके बाद तो इसमें गिरावट देखी गई थी लगभग साठ पैंसठ परसेंट की, लेकिन जो लोगों ने इसके शेयर को होल्ड करके रखा था वो लखपति बन गए, उनको मतलब बहुत ही अच्छा प्रॉफिट निकाल के दिया। यहाँ से आप देखोगे कंपनी ने आठ सौ छियालीस परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया था। इसलिए कहते हैं कि शेयर में अगर मार्क शेयर मार्केट में आप आए हो, अगर किसी शेयर को 10 साल तक रखने की हिम्मत नहीं है तो उसको एक मिनट भी मत रखो, ठीक है। क्योंकि कंपनियां हैं, कंपनियों का मतलब बिजनेस है और बिजनेस सालों तक चलते हैं। कभी कभार पेंडेमिक आ जाता है, कभी कुछ आ जाता है, कंपनी को संभालने में, अपने प्रॉफिट को बढ़ाने में, सेल्स को बढ़ाने में टाइम लगता है। और आप लोग चाहते हो कि कल ही करोड़पति बन जाएं, ऐसा नहीं होगा। अगर ऐसा सोचते हो तो शेयर मार्केट पर ना आए, क्योंकि फिर आप कहोगे कि शेयर मार्केट जुआ है। So please long term purpose की वजह से इस शेयर को होल्ड कीजिएगा। और कल ये शेयर दे रही है, कल ये कंपनी टू इज टू वन के रेशियो में इसका बोनस का एक्स डेट है। एक्स डेट क्या होती है दोस्तों, मैंने आपको बता रखा है, जो लोग मेरे को कंटिन्यू फॉलो करते हैं। एक्स का मतलब होता है एक्सपायरी डेट। कंपनी जो बोनस देती है या डिविडेंड देती है या बायबैक देती है, उसकी एक्स डेट देती है और रिकॉर्ड डेट देती है। तो एक्स डेट होती है कि उस दिन से एक दिन पहले तक जो लोग शेयर बाय करेंगे उनको बाय बायबैक या डिविडेंड या या बोनस मिलता है, ठीक है। तो आप इसमें देख सकते हो 21 मार्च 2022 की एक्स डेट थी। बोनस का रेशियो है टू इज टू वन का, ठीक है। तो टू इज टू वन का रेशियो मतलब होता है कि एक शेयर के बदले आपको दो शेयर मिलेंगे। सो जिन लोगों ने फ्राइडे तक इसमें शेयर बाय किए होंगे उन्हें बोनस मिल जाएगा, लेकिन कल जो बाय करेगा उन्हें नहीं मिलेगा। जैसे कि हम इसमें देख सकते हैं, यहाँ पर आप इसकी क्वांटिटी देखोगे, फ्राइडे वाले दिन कितने परसेंट की डिलीवरी उठाई गई है, अट्ठावन परसेंट की, मतलब चौदह लाख इकहत्तर हज़ार तीन सौ उन्यासी करोड़ शेयर लोगों ने खरीद के रख लिए है, क्योंकि उनको पता था कि एक्स डेट जो है वो मंडे वाले दिन है और उस दिन खरीदेंगे तो उनको शेयर नहीं मिलने वाला बोनस के रूप में। अगर किसी ने एक शेयर खरीदा होगा फ्राइडे वाले दिन तो उसको दो शेयर मिल जाएंगे, क्योंकि लोग, कुछ लोग बहुत ज़्यादा स्मार्ट होते हैं तो वो रेगुलर वीडियो देखते हैं या जो भी मार्केट को एनालिसिस करते रहते हैं, लर्निंग पर फोकस देते हैं, तो उनको पता रहता है कि कैसे क्या होता है, ठीक है। जिन लोगों को यही नहीं पता एक्स डेट क्या होती है तो वो ना तो खरीद पाएंगे ना बोनस का फ़ायदा उठा पाएंगे। तो अब तो कोई फ़ायदा नहीं है, कल बाय नहीं करना है इसमें, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके चार्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों जो लोग ये चाहें कि कल बाय कर लें तो कोई फ़ायदा नहीं है, बिल्कुल भी बाय नहीं करना है। अब उनको वेट करना है। कल के बाद ये शेयर अट्ठाईस सौ का शेयर है, हो सकता है नौ सौ साढ़े नौ सौ के करीब आपको मिलेगा ये शेयर, ठीक है। उसके बाद आप इसको थोड़ी दिन देखना कि शेयर में थोड़ी बहुत गिरावट हो रही है या कंसोलिडेट कर रहा है। अगर कंसोलिडेट कर रहा है तब भी आपको बाय करना है, अगर गिरावट हो रही है तो गिरावट में, हर गिरावट में आपको बाय ऑन डिप का फ़ायदा उठाना है, ठीक है।
कुछ शेयर में बोनस के बाद थोड़ी सी गिरावट होती है, लेकिन उसके बाद मतलब कंपनी में कोई खराबी नहीं होती, ये चीज़ हो जाती है कई बार। तो आपको कल बाय नहीं करना है, कल जब शेयर 900 साढ़े नौ सौ के करीब आ जाएगा उसके बाद बाय करके चल सकते हो, ओनली फॉर लॉन्ग पर्पज़ के वजह से। अब मैं बताता हूँ आपको जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला था, कंपनी दोस्तों बोनस क्यों देती है मैं आपको बता दूँ। कंपनी के पास, कंपनी जब हर साल एवरी ईयर ग्रोथ करती है, शेयर्स में ग्रोथ होती है, प्रॉफिट बढ़ता है, तो कंपनी या तो डिविडेंड के रूप में अपने शेयर होल्डर्स को देती है अपना प्रॉफिट, या फिर डिविडेंड के रूप में देने के बाद फिर भी उसके पास पैसा बचता है तो वो रिजर्व के रूप में रूप में उसके उस रिजर्व के तौर पे उसके पास रहता है। फिर वो क्या करती है, उस रिजर्व को शेयर में कन्वर्ट करके अपने शेयर होल्डर को बोनस के रूप में वो दे देती है, ठीक है। और दूसरा रीज़न ये है, जब कंपनी का शेयर प्राइस बहुत ज़्यादा हाई पहुंच जाता है, जैसे इसका 2800 तक पहुंच गया है, तो उस 2800 पे हर छोटा इन्वेस्टर जो है वो उस शेयर को नहीं खरीद पाएगा, तो इसके लिए बोनस दे करके कंपनी का शेयर भी कम हो जाता है। जैसे कल इसका शेयर 900 साढ़े नौ सौ पर पहुंच जाएगा, उसके बाद छोटा इन्वेस्टर भी उसके पैसे को, उसके शेयर को बाय कर सकता है। तो ये दो मेन चीज़ थी जो मैं आपको बताने को चाह रहा था, तो यही वो मेन इंपॉर्टेंट बात थी। तो ठीक है दोस्तों, कंपनी बहुत ही अच्छी है, कंपनी प्रॉफिटेबल है, बिजनेस ग्रोथ कर रहा है, अपने आप में मोनोपोली बिजनेस है, डेट एक रुपये का है भी नहीं, जीरो डेट है। सो प्लीज़ जिन लोगों के पास ये शेयर है बहुत ही लकी हैं वो लोग, अपने आप को लकी माने और शेयर को लंबे समय के लिए होल्ड करें। और जो लोग बाय करना चाहते हैं वो कल के बाद बाय कर सकते हैं। So thank you so much, और जाते जाते वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। थैंक यू सो मच दिल की गहराइयों से।